नवश्कार में दिपालिया अब सभी का स्वागत दिपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आजका दी न इनकी 20 मार्च 2022 कैसा जाने वाला है तो चलिए शुरूपत करते हैं मेर्श राशी वालो के साथ में शाशी वालों आज का दिन आपके लिए कही न कही अच्छी परिस्टितियों को लेकर आ सकता है opportunities अवसर्प आपके पास आ सकते हैं कैसे आप उसको channelize करते हैं या कैसे आप आगे बढ़ते हैं या आपके उपर निर्भर करता है अगर मैं आपकी health wise situation या सिनारियो देखूं तो आज के दिन positivity बनी रहेगी कुछ खास चिंता करने की बात नहीं है long term में अगर मैं देखूं finances को plan भी आज के दिन कर पाएंगे तो कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई योजनाओं पर कारे रहना नई परिस्टितियों का आंकलन करने के लिए महतरपूर्ण माना जा सकता है बात करते हैं ब्रशप राशीवालों के लिए ब्रशप राशीवालों आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन आपके लिए कहीं न कहीं सर्वोत्तम माना जाएगा अगर आप निवेश करने के point of view से इसको consider करें तो आज के दिन जो लोग long term investment plans में निवेश करना चाहते हैं share market में निवेश करना चाहते हैं या property dealing में निवेश करना चाहते हैं या at the same time किसी property के बेचने का इंतजार कर रहे हैं तो आज के दिन आपको काफी अच्छी परिस्तिती या काफी अच्छी situation या काफी अच्छी deal देखने को मिल सकती है जिससे आपकी परिस्तिती और अच्छी हो जाएंगी 37 लंबे समय से चल रहा कोई पारिवान एक तनाओ भी आज के दिन साजा होता हुए नजर आएगा उसमें भी positivity देखने को मिल सकती है बात करते हैं मिथुन राशी वालों के लिए मिथुन राशी वालों स्वास संबन्दी चिंता हैं आज के दिन आपकी कम होती हुई नजर आएंगी professionally बहुत जादा आप जागरुक रहेंगे cautious रहेंगे, conscious रहेंगे नई opportunities के बारे में आप timely information भी लेते रहेंगे आप के लिए आज के दिन professionally आ सकते हैं या तो नौकरी change करने के या कोई profile enhancement के कुछ ना कुछ आपके लिए बहतरी या बहतरीन situation आ सकती है जो आपके बहतरी के लिए आप उसको अपने to the best अगर मैं देखूं use कर सकते हैं, साथ-साथ वैपार विस्तार की अगर आप बात करें तो उसमें भी आपको positivity देखने को मिलेगी, मन शान्त रहेगा परिस्तितिया अनुकूल रहेंगी, साथ-साथ आज के दिन आप परिवार के साथ बिताएंगे समय और वो आपको करके जाएगा rejuvenate बात करते हैं करकराशी वालों के लिए करकराशी वालों आपके अगर long term financial plans हैं तो आज के दिन कोई भी परिस्तिती में अगर आपको कारणवश, किसी कारणवश अगर निवेश करना पड़ सकता है तो आज के दिन आपको थोड़ा सा रोकना चाहिए अपने आपको थोड़ा सा पोस्पोर्ण करी अपनी इस deal को सोचके समझके सारे तथ्यों को revise review करके recall करके क्या-क्या उसमें main points है उसके बाद ही आप इस deal में enter हुए साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि नौकरी चेंज करने का मनुकुलतम समय आ गया है या वेपार वृद्धी का भी आ गया है तो उसमें भी अब आज का दिन आपके लिए सर वो तम बाना जाएगा किसी व्यक्ती विशेश की बहुमूल इस सला से आप अपनी परिस्थिती को और जाद अब बहतर बना सकते हैं स्वास संबंदी चंताएं भी आज के दिन दूर होती हुई नजर आएंगी बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए सिंग राशी वालों जो लोग वहां खरीदने में एक्षुक हैं या लॉंग टर्म फिनांशल स्टेबिलिटी में अब रिटर्न एक्सपेक्ट करना हैं जहांपर उन्होंने पिछले साल इंवेस्मेंट किया था अब आपकी परिस्टिती अच्छे होने वाली है साथी साथ आज के दिन लंबे समय से चल रहा है कोई लीगल तनाव भी अफसाजा होता हुँए नजर आ रहा है खास तोर पे अगर पैसे को लेकर कोई मनमुटाव परिवार की किसी सदस्य या कोई परिस्टिती में चल रहा था वो परिस्टिती अब आपके फेवर में आती हुई नजर आएगी तो आप नेगोशियबल सिचुएशन पे अब आएंगे इतने साल हो या इतने समय के बाद आज की सिचुबेशन अगर स्वास्त के पॉइंट अव्यू से मैं देखूं तो बिल्कुल सही बनी रहेगी उसमें कुछ खास उतार चड़ाव देखने को नहीं मिलेगा मन आपका शांत रहेगा पॉजिटिविटी आप इंब्रेस करते हुए आगे चलेंगे बात करते हैं कनिया राशी वालों के लिए कनिया राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूँ तो जैसे आज का दिन चल रहा है चलने दीजिए समानिता कुछ खास उसमें आपको मेजर चेंज़स देखने को नहीं मिलेंगे कारशेतर में भी परिस्तितियां स्थिर रहेंगी जैसी चल रही है लोग आपके कामकाज के तारीफ करेंगे रिकनाइस होंगे आपके एफ़र्ट्स पराक्रम में वृद्धी आज के दिन देखने को मिलेगी कहीं न कहीं कुछ नया काम भी आपके हांता सकता है जो प्रोफेशनली आपको और जादा इनेबल्ड बनाके जा सकता है साथी साथ परिवार के किसी सदसिक्स के दौरा ली गई कोई भी मदद अगर आप लेते हैं उनसे तो आपके लिए काफी जादा वो हिल्पुल हो सकती है resourceful बनेंगे कहीं न कहीं काम्युनिकेशन भी रिष्टों में आज के दिन आप clarity के साथ लेकर आगे चलेंगे बात करते हैं तुलाराशी वालों के लिए स्वास संबंदी चिंता हैं तुलाराशी वालों आज के दिन आपको फर्स्ट हाफ के दौरान सता सकती हैं तो अपने स्वास्त का विशेश दियान रखना है साथी साथ आज के दिन पैसा इन्वेस्ट करने से पहले या खर्चा करने से पहले सोच ले समझ ले सारे तथियों को निया वनुसार देख ले उसके बाद ही आगे बढ़े जो लोग कहीं न कहीं निवेश करना चाहते हैं गोल्ड में या शेयर मारकेट में या अगर आप रेगुलर ट्रेडिंग करते हैं तो वहाँ पर आज के दिन थोड़ा सनुकसान उठाना पड़ सकता है तो आपको कौशिस होके चलने की जरूरत है साथी साथ परिवार में कहीं मिसकॉमिनिकेशन ना हो जाए इसलिए शब्दों का च्रयून क्लारिटी के साथ आगे बढ़ना है शब्दों का च्रयन भी सोचके समझके करने की जरूरत है स्वास संबंधी चिंताएं आपको ध्यान देने के आज के दिन जरूरत है नहीं तो आपके रिए बड़ी चिंता का विश्यव बन सकता है बात करते हैं विरिष्टिक राशी बालों के लिए विरिष्टिक राशी बालों आज का दिन आपके साथ कोई ना कोई positivity लेकर जरूर आएगा आपके साथ कोई ना कोई एक अच्छी situation कोई अवस्था, कोई information कोई सूचना, कोई situation, कोई अवस्था condition आज के दिन जरूर बनती हुए नजर आएगी कई ना कई आपके सी वेक्टिविशेट से भी मिल सकते हैं जो आपको long term financial planning में या career point of view से काफी ज़्यादा लाबदाएक सिद्ध हो सकता है परिवार के वरिष्टम सदस्यों के तरफ से दी गई कोई बहुमेल राय आज के दिन आपके लिए कारगर हो सकती है जो लोग कंट्री से बाहर जाने के एक्षुक हैं उनके लिए परिस्थी आप movement के दारे में आएंगी documentation भी आगे बढ़ता हुए नजर आएगा को मिला कि आज के दिन आपके लिए नई नई चीजों को लेकर शुरुआत करने के लिए सर्वदिक लाबदायक माना जा सकता है बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए धनुराशी वालों आपके लिए extremely important यह है कि चीजों को आप balance बना कर आगे चले नकरात्मक situation नकरात्मक situation या नकरात्मक अवस्था से अपने आपको आपको दूर करना है साथ ही साथ अगर आपको लग रहा है कि कोई व्यक्ति विशेश आपको negativity दे रहा है तो उसके द्वारा दी गई negativity से अपने आपको immediately detach करिए पैसे के संबंद में कहीं न कहीं किसी व्यक्ति विशेश के साथ आपकी मनमुटाव हो सकता है या तनातनी हो सकती है तो वहाँ पर आपको financial dealings में clarity रखने की जरूरत है और कोशिश करिए कि अगर आप किसी को loan दे रहे हैं तो सारे points या सारी चीज़ें clarity के साथ ही लेकर चलें ताकि बाद में आपको mental tension ना हो परिवार के साथ आज के दिन समय भी बिता सकते हैं जो आपको regimenate at the end of the day जरूर करके जाएगा बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए स्वासंबंदी चिंताएं मकर राशी वालों आपको सता सकती हैं पिता या पिता तुले किसी सदस्से के स्वास्त को लेकर आपकी चिंताएं लगातार बढ़ती जा रही हैं और आज के दिन भी बढ़ सकती है इसलिए आपको doctori parameters लेने की जरूरत है regular monitoring करने की भी जरूरत है लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अपसाजा होता हुआ नजर आएगा हालनकि आपके लिए traveling या काफी ज़दा hectic दे आज के दिन इंडिकेटेड है तो दिन के शुरुआत आपको balanced होकर और organized होकर चलने की जरूरत है सबी तथियों को review करें positivity embrace करें और आगे चलिए जिससे की आप अपनी चीजों में काफी ज़दा स्थिर्ता देख पाएं लंबे समय से अगर आपको लगता है कि आप कुछ नया काम करने की कोशिश कर रहे थे business स्थिर्ता या वृद्धी को लेकर तो अब वो आपके लिए परिस्तितियां favorable होकर सामने आने शुरू हो जाएंगी बात करते हैं कुमबराशी वालों के लिए कुमबराशी वालों आपके लिए स्थिर्ता बनी रहेगी सब तरफ से positivity बनी रहेगी कुछ खास उतार चलाओ देखने को नहीं मिलेगा मन आपका शांत रहेगा विचार आपके प्रबलतम शिखर को चूते रहेंगे positivity एंब्रेस करी आगे चलते चलिए जिससे कि आपको अपनी चीजों में शुबता या शुब संकेत देखने को मिले साथी साथ आज के दिन किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आपको बहुमुली राय मिल सकती वो आपका कोई गनिश्ट मित्र भी हो सकता है निवेश के point of view से अगर वो राय दी जाती है तो आप उस दिये गए suggestion को आप review कर सकते हैं और उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं साथी साथ अगर आप multiple income resources पे भी आज के दिन काम करना चाहते हैं किसी घर के सदस्ट के लिए या उसके साथ आप काम काच कर सकते हैं नया शुरू कर सकते हैं उसके लिए कुछ न कुछ efforts कर सकते हैं जो overall परिवार की आर्थिक स्थिरता में काफी जादा लाबदा एक step हो सकता है बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए मीन राशी वालों situations favorable रहेंगी मन आपका शांत रहाएगा लोग आपके काम की तारिफ करते हुए नजर आएंगे कहीं से कोई negativity indicative नहीं है positivity अपने आप में लाईए अपनी situation में परिस्तिती में विचारधाराओं में confidently चीज़ों को address करी आगे चलते चलिए जो आप अपने लिए अपने सोचा है वो परिस्तितियां बहुत जल्दी आप आखलन करके अपने लिए वो परिस्तितियां create कर लेंगे career के point of view से काफी ज़्यादा आपके लिए positivity आ रही है आप अपने लिए assimilate कर पाएंगे सारे positive changes और confidence लेवल में भी आज के दिन इजाफा होते हुए देखेंगे कोई महतरपूर्ण निरनायक position आपके लिए आ सकती है career point of view से या कोई एक effective आप decision ले सकते हैं जो लंबे समय में आपकी परिस्टिती को और अच्छा प्रभाशाली बना कर जाएगा इसी के साथ मुझे आगया दीजे मैं कल फिर आज़े होंगी नमसकार